बिरेंजी आप तो पावर कारिडोर के में बहुत रहते हो और बहुत चीजें कोई खबर भी आपको रहती है मसला बताईए कि एक हपते में तीन आईएस अगर यूपी केडर के इस्तीफा दे देते हैं तो ये तो बहुत बड़ी बात है मीडिया में भी मैं देखता हूँ कि बहुत ज्यादा इस चीज की चर्चा नहीं हुई कारण क्या है कि ये तीन-तीन लोग एक साथ इस्तीफा दे दिये हपते बर में देखिए ये इस्तीफा बताता है कि कुछ अफसरों में रिर्ड की हड़ी बची हुई है बाकी में तो काफी गल गई है जो थोड़े बहुत अफसर हैं दू-चार परसेंट उनके अंदर बची थी उन्होंने इस्तीफा देके अपना रास्ता किनारे लिया रेणुका कुमार 30 जून को गई थी उत्तर परदेश से एक साल वो केंदर में रह पाई और वहां मामला बना नहीं और उनको इस्तीफा देना पड़ गया वो आपस भेद दिया अभी उनकी नोकरी एक साल बची है उनके पती भी केंदर सरकार में पंचायती राज भाग में सचिव हैं लेकिन अजूतिका पाटाणकर का आप देखिए उनकी नोकरी अभी तीन साल है चौबिस तक है और उनको रखा है केंदरिय सुचना आयोग में सचिव बना कर वहां कोई काम नहीं था गोठल वाल का मामला ये जरूर है कि वो लीप पर थे और सायत कहीं विदेश में फिर क्योंकि उनकी नोकरी अभी 18 साल बची है 16 साल 2038 में उनका रिटायर्मेंट है तो वो कोई न कोई नोकरी तो करेंगे जरूर ऐसे खाली तो बैटे नहीं रहेंगे अब बात आती है यूपी की ब्यूरोक्रेसी की बहुत बड़ी है समुद्र की तरह है दुचार लो कोई कमी ना होए चाहे खजाने पर चाहे जतना बोज पड़े तो सेवक के तोर परभरती होने वाले लोग मालिकों को भी पीछे छोड़ देते हैं बेवस्था में और जब से उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार आई तब से ब्यूरोक्रेसी और बेखाफ हो गई और क साहितिकार ने कहा कि तुम हो लूटे हो हम हो लूटी लूटे के आजादी बा और सबसे ज़्यादा वही लूटी जगरेतन पर खादी बा लेकिन अब खादी वाले तरस रहे हैं और ये इधर मलाई काट रहे हैं ये भी एक चेहरा ब्यूरोक्रेसी का है जब इतनी बड़ी ब्यूरोक्रेसी है 500 से ज़्यादा अफसर है उत्तर परदेश में तो सभाविक है कि बहुत सारे इसमें इमानदार हैं बहुत सारे बहुत बहुत बैमान हैं बहुत सारे लोग जुक जाते हैं पहर भी छू सकते हैं गिर जाते हैं राजनेतिक नेताओं के सामने लेकिन जब ब्यूरोक्रेसी ये बात जान गई कि मंत्री हमारा कुछ नहीं विगार सकता तो वो PWD से लेके स्वाद विभाग से लेके इसे तबादलों के भश्टाचार ऐसे ही उजागर होते हैं और मंत्रियों के चिलाने के बाद भी उन पर कारवाईया नहीं होती हैं आप ये देखिए कि आजकल उत्तरप्रदेश की ब्यूरोक्रेसी में एक चर्चा है SPG protection की जिसके पास SPG protection है वो लंबे समय तक नोगरी करेगा वो लंबे समय तक मलाई खाएगा अच्छे पद पाएगा बड़ी-बड़ी कुर्सियों पे रहेगा चार-पांच विभाग एक साथ भी पा सकता है यह SPG protection हम लोग समझते थे दिल्ली में परदान मंत्री उंत्री को मिलता है लेकिन उत्तर परदेश में यहां एक अलग तरह कि यह सुरच्छा है सब आईए सबसर जानते हैं कि यह क्यों सा protection है और कहते हैं भाई कि विरेन जी आप लाजवाब हैं भाई हमारे समाज में हरादमी को बेमानी की जरूरत भी है और वहीं सोर भी मचाएगा बेमानी बहुत ज्यादा हो रही है अब आप देखिये कि राजस परिस्द में कितनी लंबी लंबी सजा काट रहे हैं अफसर पांस साल छे साल लोगों की सजा खत्में नहीं हो रही है उनका क खत्म हो रहा है अरे आईये सबसरों की एक जो जेल एपी सी साखा बिर्जेटी बीसों आईये सबसरों की साथ साथ जो उमर के जो नोकरी के अंतिम पड़ाओं में हैं भासा विभाग सामान परसासन विभाग एकी करण विभाग यह सब का जाए तो डंपिंग यार्ड है व पर यह भी तो काबलियत है कि एक एक अपसर सोला सोला दददस विभाग का चार्ज है अब पांडे जी को जलन हो रही है इस कारण चिला रहे है और कोई बात थोड़ी है पांडे जी ने बहुत सारी बाते साब कही हुए रहे हैं देखिए मलाई यह तो इर्शालू है दूस अपसर को बहुत रहता है मगर आराम के साथ तो उनको अपनी कोई सुविधा में कोई कमी न आवे अगर उनकी पोस्टिंग खराब हो गई तब आप देखिए पांड चार्ज वाले भी कैसे नाग रगरते हैं कोई यह भी कूचा बचता नहीं है जी आज बिर जी नाग आज कल गाड़ी में पीछे की सीट पर भी साफ मिलते हैं बहुत साथानी की चरूरत इस ब्यूरो क्रेसी के तमाम सारे साथ गोजर बिच्छू आज उनका भी सम्मान होना चाहिए तो पांडे जी ने वही किया है आप देखिए कि कोई भी सरकार हो चार पांच आईए सबसर मंत्री चलाते हैं बाकी तो सब आईए सबसर अपनी किस्मत को कोस्ते घूमते हैं जब मंत्री लिख दिया कि हमारा परमुख सच्छू फोन नहीं उठाता हमको भी बैठक में नहीं बुलाता जानकारी नहीं देता वह परमुख सच्छू बने हुए अपने पदों पर डिप कोई पूछने वाला नहीं है अब बीजेपी सरकार में लोगों को यससे बढ़ी अफसरों को मौका कहां मिलेगा जहां नेता से ज़्यादा अफसर कम हातो हो बिर्जेज जी गिरने के बड़े फाइदे हैं एक साहितिकार ने लिखा है पतन से ना मोच आती है ना फैक्चर ह होता है कितने ही लोगों को मैंने कितने ही छेत्रों में गिरते देखा है जो मौका देखकर कुछ लोग तो एकदम आड़े हो जाते हैं ना उन्हें मोच आती है ना उनकी हड़ी तूटती है सिर्फ धूल लग जाती है और वह धूल सिर्फ कपडों पर लगती है आत्मा पर नहीं लगती इसी का नाम ब्यूरोक्रेसी है बहराल जी अदम गोडवी साहब ने लिखा है सुनिएगा कि जिस्म क्या है रूह तक सब कुछ खुलासा देखिए आप भी इस भीड में घुसकर तमासा देखिए और जो बदल सकती है इस जिनिया के मौसम का मिजाज उस युवापीडी के चहरे की हतासा देखिए जल रहा है देश और बहला रही है कौम को और किस तरह असलील है कविता की भासा देखिए और मत्सिगंदा फिर कोई होगी किसी रिशी का सिकार दूर तक फैला हुआ है गहरा कुहासा देखिए बहु